हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे कुछ कैंडलस्टिक दिख रहा होगा। आपके मन में डाउट या क्वेश्चन जरूर आ रहा होगा, ये कैंडलस्टिक मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ। ये कैंडलस्टिक मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि इन पांच कैंडलस्टिक के जरिए आप मार्केट में बायर्स के स्ट्रेंथ का अंदाजा लगा सकते हैं। देख सकते हैं जैसे जैसे कैंडलस्टिक आपका लेफ्ट से राइट साइड की तरफ जा रहा है, बायर्स का जो स्ट्रेंथ है वो यहाँ पे आपका इंक्रीज होता जा रहा है और एज ए रिजल्ट मार्केट का भी स्ट्रेंथ यहाँ पे इंक्रीज होता जा रहा है। ये कैंडल यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है, उससे कम ये है, उससे कम ये है, उससे कम ये है और इससे कम ये है यहाँ पे। तो इन सारे कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करके आप बायर्स के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पे हमने इसी तरह का कैंडलस्टिक के ऊपर डिस्कस किया था, लेकिन वो कैंडलस्टिक क्या था, रेड था। और उस कैंडलस्टिक के जरिए आप मार्केट में सेलर्स के स्ट्रेंथ का आइडिया निकाल सकते हैं। तो मार्केट में कौन लोग होते हैं? मार्केट में बस दो ही लोग आपके सामने होते हैं, एक होते हैं बायर्स और दूसरा होता है सेलर्स। अगर आप दोनों के सही स्ट्रेंथ का अंदाजा लगा सकते हैं तो आप सही लोगों के साथ जा सकते हैं और वही आपको प्रॉफिट बना के देगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप मार्केट में बाई साइड की तरफ जा रहे हैं, लेकिन स्ट्रेंथ किसका, अगर सेलर्स का स्ट्रेंथ ज़्यादा है और आप बाई करोगे क्या होगे, आप नुकसान में रहोगे। और अगर मार्केट में बायर्स का स्ट्रेंथ ज़्यादा है और आप वहाँ पे सेल करोगे तो क्या रहोगे, आप नुकसान में रहोगे। तो आपको आइडिया होना चाहिए कि किसका स्ट्रेंथ, अगर बायर्स का स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो आपको बायर्स के साथ जाना पड़ेगा, बाई करना पड़ेगा, तभी आपको प्रॉफिट मिलेगा। अगर सेलर्स का स्ट्रेंथ ज़्यादा है तो आइदर आपको सेल करना पड़ेगा या नहीं तो मार्केट से दूरी बना के रखिए, तभी आप प्रॉफिट में रह सकते हैं, या नहीं तो लॉस को अवॉइड कर सकते हैं। तो इन सारे कैंडलस्टिक के जरिए आप देख सकते हैं कि बायर्स का स्ट्रेंथ कितना है और अगर बाइंग मोमेंटम स्टार्ट हुआ है तो वो कब तक चलेगा और कब हमें मार्केट में सेलर्स हावी होते हुए दिखेंगे, इन सब का आइडिया आपको यहाँ पे कंप्लीट मिल जाएगा। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और इन पांच कैंडलस्टिक के जरिए हम मार्केट में बायर्स के स्ट्रेंथ का अंदाजा लगाएंगे। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका आईसीआईसीआई बैंक का डेली का चार्ट है। अगर आपको कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ के बारे में आइडिया लेना है तो आपको डेली चार्ट पे जाना पड़ेगा, क्योंकि डेली चार्ट एक आपका मैच्योर चार्ट होता है जहां पे कैंडलस्टिक को अच्छा खासा टाइम मिलता है मैच्योर होने के लिए। वहीं अगर आप फाइव मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट यूज करेंगे तो वो ज़्यादा मैच्योर नहीं होगा। तो आपको रियल सजेशंस या रियल एडवाइस कौन दे सकता है? एक आपको बच्चा दे सकता है या फिर एक मैच्योर इंसान दे सकता है। ज़्यादा रियल एडवाइस आपको मैच्योर इंसान दे सकता है। इसलिए यहाँ पे हम मैच्योर कैंडलस्टिक के ऊपर आएंगे और उनसे हम पूछने की कोशिश करेंगे कि आपका स्ट्रेंथ कितना है। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और चार्ट पे ये जो कैंडलस्टिक है ये हमें आइडिया दे रहा है कि मार्केट में जो है बायर्स का स्ट्रेंथ हमें अच्छा खासा देखने को मिल रहा है और यहाँ से आपको बाई करना है, ये रेड कैंडल फॉर्म होने के बावजूद भी, और प्राइस आपको अपसाइड की तरफ निकला। उसके बाद देखिए ये candlestick और ये candlestick हमें बता दिया कि जो मार्केट में है बायर्स का स्ट्रेंथ कम हुआ है, यानी जो भी बाय पोजीशंस है वो यहाँ पे अपना एग्जिट कर लेंगे और बाय पोजीशंस अपना बनाना अब स्टॉप कर देंगे। तो यहाँ पे मुझे क्लियर कट आइडिया मिल रहा है कि मार्केट का जो स्ट्रेंथ है वो कहाँ तक चलेगा, और उससे पहले भी मुझे यहाँ पे भी थोड़ा बहुत आइडिया मिल रहा है कि जो बायर्स का स्ट्रेंथ है वो थोड़ा बहुत कम होने वाला है। तो इस तरीके से आप इन सारे बुलिश कैंडल जिसके बारे में मैंने जिक्र किया था उन सबको आइडेंटिफाई करके चार्ट पे आप मार्केट के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। कैसे, चलिए इन सबको हम डिटेल से समझते हैं। तो यहाँ पे हमने कुछ ड्राइंग कर रखा वो मैं आपको दिखाना चाहूँगा, देख सकते हैं। अब आपको चार्ट पे थोड़ा सा क्लियरिटी से समझ में आ रहा होगा और यहाँ पे मैंने आपको पिक्चर भी बता दिया है, इस पिक्चर के जरिए भी आप इजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहले इस वाले candlestick के ऊपर यहाँ पे हम बात करना चाहेंगे, और ये candlestick कौन सा है आपका, फर्स्ट ये वाला candlestick है। ये वाला candlestick हमें क्या दिखा रहा है कि बायर्स में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ है और इस तरह candlestick फॉर्म होता है, सिंगल फॉर्म हो या डबल फॉर्म हो, इसके बेसिस पे क्या करेंगे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे। तो यहाँ पे आपको पांच candlestick दिख रहा है। ये दोनों candlestick जब भी फॉर्म होता है दिखाता है कि बायर्स का स्ट्रेंथ खत्म हो गया, यानी ये दोनों कैंडल फॉर्म होने के बाद क्या करेंगे हम जो बाई किए वो बंद कर देंगे। अगर इंडिविजुअल फॉर्म होता है तो, अगर ये दोनों candlestick back to back form होता है तो यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा कि बायर्स में थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ है, लेकिन अगर इंडिविजुअल फॉर्म होता है तो हमें बाइंग बंद कर देना, क्योंकि उसके बाद सेलर्स मार्केट में हावी हो सकते हैं। उसके बाद अगर ये candlestick फॉर्म होता है तो इसके बेसिस पे भी हमारा जो भी बाई पोजीशन है वहां से भी हम एग्जिट करना चाहेंगे, क्योंकि ये थोड़ा बहुत दिखा रहा है कि बायर्स एक्टिव है, बायर्स में स्ट्रेंथ है, लेकिन बायर्स में कमजोरी का हिंट हमें यहीं से मिलना स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद ये दोनों candlestick बताता है कि बायर्स में स्ट्रेंथ ज़्यादा है। तो अगर आपको बाई साइड की तरफ पोजीशन इनिशिएट करना होगा तो ये दोनों candlestick अगर आपको अकेले दिख जाए या फिर इसके साथ कोई और ग्रीन कैंडल दिख जाए तो भी यहाँ पे क्या करेंगे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस बना लेंगे। बाकी इन तीनों में से कोई दो कैंडल अगर हमें एक साथ दिखे या फिर इसके बाद इन दोनों में से कोई कैंडल फॉर्म हो जाए तभी हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस लेंगे, अदरवाइज पोजीशंस नहीं लेंगे। क्लियर हो गया कब कौन से candlestick के बेसिस पे आपको ट्रेड इनिशिएट करना, इसके बारे में इंफॉर्मेशन होना चाहिए। और candlestick देख सकते हैं जब भी मार्केट ऊपर जाता है नीचे जाता है आपको कुछ ना कुछ हिंट दे देता है, कभी आपको चीख के बोलेगा, कभी चिल्ला के बोलेगा, लेकिन कभी आपको थोड़ा बहुत फुसफुसाहट के साथ भी आपको इंडिकेशन दे देगा कि यहाँ पे हम रिवर्सल लेने वाले हैं, डायरेक्शन चेंज करने वाले हैं, आपके पास मौका, आप निकल जाओ। तो यहाँ पे आपको क्या होगा, चार्ट के अंदर आपको गोता लगाना पड़ेगा, इसके अंदर आपको घुसना पड़ेगा, तब जाके आप सही तरीके से मार्केट के स्ट्रेंथ को, मार्केट के डायरेक्शन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, बुलिश कैंडल के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
आप अगर आप दूर से मार्केट को देखोगे तो आप कुछ नहीं आइडेंटिफाई कर सकते हो। अगर आपको सीखना होता है तो आपको उसके पास जाना पड़ता है जिससे आपको सीखने की जरूरत है। तो आपको चार्ट ही है जो कि आपको सिखा सकता है, क्योंकि इसी को देख के आपको ट्रेडिंग पोजीशंस लेना। आप किसी टेलीविजन को देख के ट्रेडिंग पोजीशंस नहीं ले सकते हो। पोजीशंस लेने के लिए आपको चार्ट पे आना ही पड़ेगा। इसलिए आपको एक ही वहां पे हेल्प करने वाला मिलेगा, यह है चार्ट और candlestick. इसलिए इसको देख के आपको पोजीशंस बनाना आना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले हम इस candlestick से शुरुआत करते हैं। यहाँ पे क्या कुछ मिल रहा है, ये candlestick हमें क्या बता रहा है कि प्राइस नीचे गया है, लेकिन नीचे में क्या है, नीचे में बायर्स बहुत ज़्यादा एक्टिव है और वो ऑल द वे प्राइस को ड्रैग करके ऊपर लाएं, सिर्फ ऊपर नहीं लाएं, ये जहां पे इसका हाईएस्ट पॉइंट है उसके करीब क्लोजिंग दिया है। और जब भी क्लोजिंग आपका candlestick अपने हाईएस्ट पॉइंट पे देता है, मतलब बायर्स में अच्छा खासा स्ट्रेंथ है और उसके बाद हमें बाई पोजीशंस इनिशिएट करना, यानी यहाँ पे बायर्स में हमें स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। और इसके बाद देखिए इस कैंडल पे बाई कर ली या फिर अगले कैंडल पे आप बाई कर सकते हो। स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना है उसके लिए बहुत सारे हैं। प्रीवियस सपोर्ट लेवल को आप एज ए स्टॉप लॉस इस्तेमाल कर सकते हैं और जो भी अगला रेजिस्टेंस लेवल है वहां पे आप टारगेट प्राइस बुक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एंट्री लेना है और उसके बाद प्राइस आपका देखिए ऑल द वे अपसाइड की तरफ निकला है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कौन सा कैंडल फॉर्म हुआ है, ये वाला मिड वाला कैंडल फॉर्म हुआ, देख सकते हैं। मैंने क्या बोला था, ये candlestick जहां पे फॉर्म हो जाए मतलब बायर्स का जो स्ट्रेंथ है वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो गया। ये दो candlestick है आपका बाहुबली ग्रीन कैंडल, उसके बाद आपका यहाँ पे जो स्ट्रेंथ है वो थोड़ा बहुत कम होता हुआ दिखा, यानी यहीं पे हमें सतर्क हो जाना, यानी ये कैंडल फॉर्म होने के बाद ही क्या करेंगे, जो बाइंग पोजीशंस है अगर हमने बाई करके रखा है या फिर बाई करते हुए आ रहे हैं तो वहां से हम क्या करेंगे, एग्जिट करना पसंद करेंगे। और जैसे ये कैंडल फॉर्म हुआ, ये आपका कौन सा कैंडल है, ये वाला कैंडल है, ये कैंडल फॉर्म होते ही क्या करेंगे, बाइंग स्टॉप कर देंगे, यानी अगर हम बाइंग करने के बारे में सोच भी रहे हैं तो हम बाइंग नहीं करेंगे, क्लियर है। उसके बाद क्या हुआ, आपका ये वाला कैंडल फॉर्म हुआ है, यानी यहाँ पे क्या दिखा दिया, ये कैंडल से स्टार्ट हुआ, फिर ये कैंडल फॉर्म हुआ, फिर ये कैंडल फॉर्म हुआ, फिर ये कैंडल फॉर्म हुआ, मतलब आपका इधर से इधर आ रहा है। इधर से इधर आने का मतलब क्या है कि बायर्स का स्ट्रेंथ कम हुआ है, यानी ग्रीन कैंडल का स्ट्रेंथ कम हुआ है। और यहाँ पे क्या करेंगे, जो भी बाइंग पोजीशंस था वो एट लास्ट हम यहाँ पे हटाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इसके बाद सेलर्स मार्केट को कंट्रोल कर सकते हैं। मार्केट में दो ही लोग हैं, बायर्स और सेलर्स। अगर बायर्स कमजोर हो रहा है तो कौन हावी होंगे, सेलर्स हावी होंगे। उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल द वे नीचे साइड की तरफ गिरा और उसके बाद ये कैंडल फॉर्म किया है। और मैंने बोला भी था कि ये कैंडल अगर अकेले फॉर्म करता, सिंगल फॉर्म करता, ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, तो इसको हम उतना ज़्यादा भाव नहीं देंगे। और उसके बाद देखिए प्राइस आपका नीचे गिरता ही गया है। तो इस तरीके से आप बायर्स के स्ट्रेंथ को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं इन सारे ग्रीन candlestick के जरिए। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ और एग्जांपल के थ्रू बताना चाहूँगा। और यहाँ पे अब हम दूसरा एग्जांपल लेते हुए आपका बैंक निफ्टी का, यहाँ पे भी देख सकते हैं ये आपका चार्ट है।
अब यहाँ पे देखिए ये दोनों कैंडलस्टिक कैसा है, लगभग आपका ये जो कैंडलस्टिक है इसी के जैसा दोनों लग रहा है, यानी बैक टू बैक आपका इस तरह का कैंडलस्टिक फॉर्म हुआ है, जो कि हमें दिखा रहा है कि यहाँ पे बायर्स में अच्छा खासा स्ट्रेंथ है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाय पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। प्रीवियस जो भी सपोर्ट लेवल होगा उसको एज ए स्टॉप लॉस, और प्रीवियस जो भी टारगेट प्राइस होगा, जो भी रेजिस्टेंस लेवल होगा उसको हम as a target price use करेंगे। और स्टॉप लॉस और टारगेट प्राइस फाइंड करने का बहुत सारा तरीका है, मैंने उसके ऊपर डिफरेंट तरीके से बात किया है कि कैसे आप ट्रेंड लाइन के जरिए फाइंड कर सकते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल के जरिए फाइंड कर सकते हैं, उसके ऊपर हमने सेपरेट वीडियो बना रखा है, नहीं देखा है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब उसके बाद क्या हुआ, ऊपर जाना स्टार्ट किया और इसके बाद आपका ये कैंडल फॉर्म हुआ मिड वाला। उसके बाद हमें क्या चाहिए था, इसके सपोर्ट में एक और हमें ग्रीन कैंडल चाहिए था, अच्छा वाला। और देखिए सपोर्ट में हमें ग्रीन कैंडल मिला, इन पांचों में से कोई नहीं मिला लेकिन हमें मिला है, इसको सपोर्ट करने के लिए एक ग्रीन कैंडल मिल गया है। मतलब क्या, कि इसके सपोर्ट में कोई खड़ा है, मतलब जो अपसाइड मोमेंटम है वो हमें आगे भी कंटिन्यू होता हुआ देखने को मिलेगा। और देखिए अपसाइड मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू हुआ है। उसके बाद प्राइस आपका एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे ये वाला कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हुआ है। और मैंने क्या बोला था, जब भी आपका ये वाला कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हो, क्या करना है, जो भी बाय पोजीशन हमने रखा है उससे आपको एग्जिट करना है और बाई करना हमें क्या कर देना है, बंद कर देना है, बाइंग करना हमें यहाँ पे रोक देना है। तो यहाँ पे आपको 37,700 के लेवल पे ही बाइंग करना रोक देना था। और मार्केट इस टाइम में बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल था। इस वॉलेटाइल मार्केट में भी आपको कैंडलस्टिक थोड़ा बहुत हिंट दे रहा है कि वो क्या करने जा रहा है। अब बस आपको इस हिंट को रीड करना है। अगर आप इस हिंट को रीड करना नहीं जानते तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते हैं, आपको ये सीखना पड़ेगा, तभी आप मार्केट से प्रॉफिट बना सकते हैं। और उसके बाद देखिए क्या कुछ हुआ। उसके बाद देखिए मार्केट ने यहाँ पे गिरावट दिखाया क्योंकि यहाँ पे बायर्स का स्ट्रेंथ जो है वो खत्म हो गया। और जैसे बायर्स का स्ट्रेंथ खत्म होगा कौन हावी होंगे, एक ही लोग बचे हैं सेलर्स, वो हावी होंगे। और उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे यहाँ से लगभग आपका 2000 पॉइंट का गिरावट दिखाया है और आगे गिरते ही गया। तो इस तरीके से आप कैंडलस्टिक के स्ट्रेंथ को आइडेंटिफाई करके उसके बेसिस पे आप ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। और इसके बेसिस पे अगर आप सारा कुछ करेंगे तो आप काफ़ी हद तक ट्रैप होने से बच सकते हैं और आप लॉस को अवॉइड कर सकते हैं। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या रहता है, लॉस को अवॉइड नहीं कर पाते हैं। अगर आप लॉस को अवॉइड कर देंगे या फिर लॉस को मिनिमाइज कर लेंगे तो प्रॉफिट अपने आप आएगा। तो आपको फोकस कहाँ पे करना है, सारे लोग कहाँ पे फोकस करते हैं, प्रॉफिट पे। अगर हम ट्रेड ले रहे हैं तो हमें प्रॉफिट कितना हो रहा है। जो लोग ऐसा काम करते हैं गलत करते हैं। आपको प्रॉफिट पे फोकस ही नहीं करना, प्रॉफिट हमें ऑटोमेटिक आएगा। हमें फोकस किसको पर करना, हमें लॉस पे फोकस करना है। यानी आपको इस पे ध्यान देना, लॉस को कैसे मिनिमाइज करें, लॉस को कैसे अवॉइड करें। लॉस अवॉइड कर देंगे तो अल्टीमेटली आपको प्रॉफिट आएगा ही आएगा। तो मार्केट में ट्रेडिंग करने का सही तरीका भी आपको जनरेट करना और वही सही तरीका मैं अपने वीडियो के जरिए रेगुलरली बेसिस पे आपको पहुंचाते रहता हूं। बस एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि आप हमारा एक भी वीडियो मिस ना करें और हमारा सारा वीडियो इन्फॉर्मेटिव होता है जो कि आपको रियल टाइम्स में ट्रेडिंग में हेल्प करता है। सो उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।